दोस्तो आज हमारे पास है यह SBI Gold Debit Card तो चलिए पहले इसको खोलते हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या है और फिर बात करेंगे इस Debit Card के जो Features, Benefit और Charges है उसके बारे में और मैं आपको बताऊंगा इस Debit Card के Eligibility और आप इस Debit Card को कैसे ले सकते हो नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का TechnoPino चैनल पर चलिए सुरू करते हैं तो दोस्तो पहले कारते हैं इसको इसके अंदर आपको एक User Guide मिलेगा, यहाँ पर आपको इस Debit Card के बारे में बहुत सारे Information मिल जाएगा और फिर आपको यह Letter मिलेगा, इसमें हमारा जो Gold Debit Card है वो यहाँ पर Attach है तो चलिए पहले इसको निकालते हैं यहाँ से यह Welcome Letter है SBI के तरब से, आप इसको रख सकते हो या फिर फेक सकते हो, कोई दिकन नहीं तो दोस्तो यह रहा हमारा SBI Gold Debit Card दोस्तो आप बात करते हैं इस Debit Card का जो Benefit है उसके बारे में दोस्तो इस Debit Card के साथ आपको ATM Withdrawal Limit मिलेगा 50,000 रूपीज पर देखा और POS Limit मतलब Shopping Limit मिलेगा आपको 2,000,000 रूपीज पर देखा और दोस्तो इस Debit Card का International ATM Withdrawal Limit है 50,000 रूपीज पर देखा और अगर आप इस Debit Card को यूज करके कोई भी International Website में Shopping करते हो मतलब इस Debit Card का International POS Limit है 50,000 रूपीज पर देखा अगर आप इस Debit Card को यूज करके कोई भी Fuel Station में जाके Fuel डलबाते हो तो इसके लिए आपको कोई भी Start Charges नहीं लगेगा दोस्तो इस Debit Card को लेने के 30 Days के अंदर अगर आप 3 Shopping Transaction कम्प्लीट कते हो तो Fast Transaction के लिए आपको 50, Second Transaction के लिए आपको 50 और 3 Transaction के लिए आपको Extra 100 Bonus Reward Points मिलेगा इस Debit Card को यूज करके Every 200 रुपीस पेन करने पर आपको एक Reward Point मिलेगा ATM Transaction पर आपको कोई भी Reward Point नहीं मिलेगा और Fuel Transaction अगर आप कते हो तो उसके लिए आपको Reward Point मिलेगा Normally Debit Card में Fuel Purchase पर आपको Reward Point नहीं मिलता है पर इस Debit Card में आपको Fuel Purchase पर भी Reward Points मिलेगा और दोस्तों ये जो Reward Points आप आण करोगे इसका Valority होगा 3 साल दोस्तों इस Debit Card को यूज करके अगर आप एक Quarter में 3 से जाधा Transaction करते हो तो आपको Double Reward Points मिलेगा मतलब माल लोकि आपने एक Quarter में 3 Transaction कर लिया है आपको एक Quarter में 5,000 Reward Points इस Debit Card को यूज करके आण किया है तो 5,000 नहीं आपको Total 10,000 Reward Points उस Quarter में मिल जाएगा दोस्तों SBI Rewards Bowl के एक Website है वहाँ पर जाके आप आपके Reward Points को Redeem कर सकते हो आपको इक Gift Voucher या फिर Product में आपके Reward Points को Redeem कर सकते हो Redeem करने के लिए आपके पास 300 minimum Reward Points होना होगा दोस्तों आप बात कते हैं इस Debit Card को उपर जो Insurance Coverage आपको मिलेगा उसके बारे में इस Debit Card के साथ आपको Personal Accidental Insurance Coverage मिलेगा 2,000 रुपीज का आपको Year Accidental Insurance Coverage मिलेगा 4,000 रुपीज का दोस्तों आप बात कते हैं इस Debit Card का जो Feeds है उसके बारे में दोस्तों इस Debit Card का Joining Charges है 100 रुपीज प्लस GST अगर आपके पास Savings Account है तो आपको ये Charges Pay करना होगा अगर आपके पास Salary Account है तो आपको कोई भी Charges नहीं लगेगा दोस्तों अगर आपके Card खो जाता है और आप Replace करवाते हो आपके Card को तो आपको उसके लिए 300 रुपीज प्लस GST का Charges लगेगा दोस्तों आप बात करते हैं इस Debit Card का जो Eligibility है उसके बारे में दोस्तों अगर आपको यह Debit Card लेना है तो आपके पास SBI का Gold Segment का Account होना चाहिए SBI उनके Customer को 4 different Segment के Account पोवेट करता है एक है Silver, दूज़रा है Gold, तीसरा है Diamond और चौथा है Platinum अगर आपके पास Gold Segment का Account है तो आप इस Debit Card के लिए Apply कर सकते हो और दोस्तों अगर आपके पास SBI का Gold Segment का Salary Account है तो भी आप इस Debit Card के लिए Apply कर सकते हो अगर आपका Salary 25,000 या फिर उसके उपर का है तो आप Gold Segment Account के लिए Eligible हो और आप इस Gold Debit Card के लिए भी Eligible हो दोस्तों ये जो SBI का Gold Debit Card है इसका Charges तो ठीक ठाक है पर ये Card उतना भी अच्छा नहीं है कि आप आपके Account पर 25,000 मिंटेन करके इस Card को Low अगर आपके Account पर 25,000 मिंटेन करोगे तो ASTFC में आपको Savings Max Account मिल चाहेगा Savings Max Account के साथ आप ASTFC का जो Platinum Debit Card है उसको आप ले सकते हो बिलकुल Free में आपको मिल चाहेगा वो इस Card से बहुत अच्छा Card है उस Card में आपको जादा Insurance Coverage मिलेगा उस Card में आपको Free Launch Access भी मिलेगा और सबसे अच्छी चीज़ 25,000 मिंटेन करने पर आपको उतना Premium Card बिलकुल Free में मिल चाहेगा तो ये Gold Debit Card आपके Account पर 25,000 मिंटेन करके लेने का कोई भी उतना जादा फाइदा नहीं है अगर आपके Savings Account पर 25,000 से जादा परे रहते हैं तो आप इस Debit Card के लिए जा सकते हो या फिर अगर आपके पास SBI का Gold Salary Account है तो आप इस Debit Card के लिए जा सकते हो आपको ये Card बिलकुल Free में मिलेगा तो दोस्तो बस ये था आज का वीडियो मुझे हासा ही कि आपको ये वीडियो बहुत ज़ोदा पसंद आया होगा वीडियो का लाइक और सेयर करना मत भूलिए नीचे कॉमेंट करके मुझे जरूर बताने कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और चैनल को सबस्क्राइब जरूर करके रखे क्योंके ऐसा ही इंटरस्टिंग और इंफॉमेटिव वीडियो में आप लोगा के लिए लाता रहूंगा तब तक के लिए जैहिन वंदे मातरम